Indirect assessment. So now we will discuss कि इनडायरेक्ट असेसमेंट के मेथड से हम किस तरह इंफॉर्मेशन गैदर कर सकते हैं to understand the problem of bulimia nervosa. So indirect assessment या इनफॉर्मल असेसमेंट में हम जो है इंटरव्यूज़ कंडक्ट करते हैं, जिसके अंदर हम क्लाइंट से क्या करते हैं, केस हिस्ट्री लेने की कोशिश करते हैं। अब जब हम केस हिस्ट्री ले रहे होते हैं तो नो डाउट एक तो हमारी उससे क्लाइंट के साथ रैपो बिल्ड हो रही होती है, इसके साथ साथ हमें क्लाइंट के केस की अंडरस्टैंडिंग भी हो रही होती है। हमें ये भी समझ आ रही होती है कि ये जब इसके प्रेजेंटिंग कंप्लेंट्स जो ये एक्सप्लेन कर रहा है उसका जो एंटीसीडेंट इवेंट्स थे वो क्या थे, वो किस तरह ट्रिगर हुआ और वो किस तरह मेंटेन कर रहा है उन सिम्टम्स को, ठीक है। तो जब भी आप ईटिंग डिसऑर्डर के बारे में बात करते हो तो आपको हमेशा इस चीज़ का ध्यान रखना है कि आपने उसकी फैमिली के अंदर जो एग्जिस्टिंग लोग हैं उनकी साइकेट्री हिस्ट्री आपने ज़रूर लेनी है, because it is said कि जो ईटिंग डिसऑर्डर है ये फैमिलीज़ में रन करता है, ख़ास तौर पे ऐसी फैमिलीज़ में जिसमें ऑलरेडी किसी को ईटिंग डिसऑर्डर हो या किसी को डिप्रेशन हो। तो we need to be check this thing कि किसी फैमिली के अंदर कोई ऐसी चीज़ तो रन नहीं कर रही। इसके साथ साथ जो फैमिली का इन्वायरमेंट है अगर वो बहुत ज़्यादा ओवर क्रिटिकल है आपने उसको भी रूल आउट करना है। आपने ये भी देखना है कि पेरेंट्स का आपस में रिलेशनशिप कैसा है और पेरेंट्स का रिलेशनशिप टुवर्ड्स चाइल्ड कैसा है, क्योंकि ये वो फैक्टर्स हैं जो कंट्रीब्यूट करते हैं। अब इसको हम किस तरह समझ सकते हैं कि आपने इंटरव्यू में हम क्यों इन बातों को स्ट्रेस करते हैं, उसकी वजह ये होती है कि अगर जेनेटिक प्रीडिस्पोजिशन मौजूद है, ठीक है, फैमिली के अंदर ये प्रॉब्लम रन कर रहा है, लेकिन आपका जो इन्वायरमेंट है वो कंड्यूसिव है, तो इट इज़ लेस लाइकली कि ये डिसऑर्डर जो है वो एग्जिबिट हो। लेकिन अगर आपका फैमिली का इन्वायरमेंट जो है वो कंजीनियल नहीं है और डिस्टर्ब्ड है तो इट इज़ मोर लाइकली कि ये डिसऑर्डर जो है वो एग्जिबिट करे। तो you need to be understand कि ये क्यों प्रॉब्लम जो है वो आ, बाहर आ, आ रहा है क्लाइंट के। इसकी हेल्प से you can develop the case formulation जो कि हेल्प करती है आपको कॉजेज़ को अंडरस्टैंड करने में, हाइपोथेसिस डेवलप करने में और फिर आपका मैनेजमेंट प्लान को डिज़ाइन करने में। इसके साथ साथ जो इनिशियल हिस्ट्री है, हमें पता है जब भी हमने चिल्ड्रन के साथ काम करना है, जब भी हमने एडोलेसेंस के साथ काम करना है, तो हमने उनकी अर्ली लाइफ हिस्ट्री के ऊपर ज़्यादा फोकस करना है। हमने देखना है कि उनके डेवलपमेंटल जो टाइम पीरियड्स हैं वो नॉर्मल हैं या नहीं है, ठीक है, क्योंकि अगर उनके डेवलपमेंटल माइलस्टोन्स जो हैं वो डिलेड हैं या उनको प्यूबर्टी के लेवल पे कोई प्रॉब्लम आ रहा है तो we need to be understand these things. इसके साथ साथ उसकी मदर की जो भी जो डिलीवरी का टाइम था, अगर उस वक्त कोई कॉम्प्लिकेशंस हुई हैं तो we also need to be understand those points too. तो इन चीज़ों को आपने अंडरस्टैंड करना है और इसी वजह से जो इंटरव्यू है वो हम कंडक्ट करते हैं। Then we will done the baseline chart. हमें पता है कि बेसलाइन चार्ट हम क्यों करते हैं। बेसलाइन चार्ट हम क्यों करते हैं? बिकॉज़ हमें ये चेक करना होता है कि कौन कौन से ऐसे एंटीसीडेंट फैक्टर्स हैं जिसकी वजह से जो क्लाइंट का बिहेवियर है वो एग्जिबिट होता है और उसका उस वक्त थॉट पैटर्न क्या चल रहा होता है। ठीक है, ये हमें डुअल पर्पस देती है। एक चीज़ ये क्या करती है कि हमें भी इन्फॉर्म करती है क्लाइंट के बिहेवियर के बारे में, इन एडिशन टू दैट ये क्लाइंट को भी अवेयरनेस डेवलप करती है कि वो उसकी एक तरह से जो सेल्फ मॉनिटरिंग है वो स्टार्ट हो जाती है। ठीक है, अब इसमें हम देखते हैं कि जैसे इधर एक एग्जांपल है सना की कि उसने क्या किया, उसने काफ़ी सारा जो जंक फूड है वो एक ही सिटिंग में बैठ के खाया और उसके फ़ौरन बाद जो है उसने पर्ज किया। ठीक है, यानी उसने गई और उसने वॉमिट आउट किया और उसकी वजह से जो उसका इमोशन है वो क्या था, वो था एंक्शियस। अब इमोशन की यानी जो उसकी एंजाइटी थी उसकी इंटेंसिटी कितनी थी, 98%, और उसने जो पर्ज था वो कितनी दफ़ा किया, उसने टू टाइम्स किया। देन हम उसी की एक और एग्जांपल लेते हैं कि रात के वक्त मिड नाइट में उसने जो है वो स्नैक्स खा रही है फ्रॉम लास्ट फोर मंथ्स। ठीक है, अब उसके बाद करती क्या थी वो वो फिफ्टी सिटअप्स जो थी उसको बिहेवियर उसका जो था वो मैनिफेस्ट होता था, यानी जो कंपनसेटरी बिहेवियर है वो क्या है, फिफ्टी सिटअप्स का, और उसकी वजह से she felt herself very much distressed. किसकी वजह से, फॉर ईटिंग फूड। और उसके बाद उसके जो इमोशन था डिस्ट्रेस की, उसकी इंटेंसिटी क्या थी, 96%, और फ्रीक्वेंसी कितनी है उसकी, डेली वन टाइम। अब जो थॉट पैटर्न है उसका सना का जो चल रहा है वो क्या है कि I am gaining weight, I can not stop myself from having snacks. ठीक है, अब ये जो पूरी पिक्चर है ये हमें ये एक्सप्लेन कर रही है कि बेसिकली जो सना है उसको बिंज ईटिंग का प्रॉब्लम है, इसके साथ साथ उसे कंपनसेटरी बिहेवियर्स भी आ रहे हैं जिसमें वो पर्जिंग कर रही है, जिसमें वो एक्सेसिव एक्सरसाइज कर रही है। ठीक है, तो इस किस्म के जब हम आपके पास बेस लाइन चार्ट आएगी तो उससे आपको आइडिया होगा कि क्लाइंट के साथ प्रॉब्लम क्या है और उसका कौन सा जो स्पेसिफिक थॉट पैटर्न है वो उसके अंदर डेवलप हो रहा है। जिस तरह हम कहते हैं कि जो बुलिमिया नर्वोसा के क्लाइंट होते हैं उनके अंदर मेन प्रॉब्लम ये होता है कि they have fear of feeling gaining weight और इसके साथ साथ they are unable to stop themselves for eating. ठीक है, तो इस तरह की जो बेस लाइन चार्ट जब आपके पास वन वीक की या टू वीक्स की आती है तो it helps you to develop their management plan as well as to understand the case. Thank you.